ये हैं Masala Gobhi Pakode. Hello friends, Shail's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही नए तरीके से गोभी के क्रिस्पी और कुरकुरे मसालेदार पकौड़े। बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। गोभी अंदर से नरम रहेगी और बाहर से पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे ही, और इसके साथ एक स्पेशल मसाला भी बनाएँगे जो पकौड़ों का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। तो आइए मसालेदार गोभी पकौड़े बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिए। गोभी के पकौड़े बनाने के लिए मैंने सबसे पहले फूल गोभी को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और अच्छे से मैंने इसे धोकर साफ़ कर लिया है। गोभी के आप जितने बड़े पीसेस रखना चाहते हैं आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इतने गोभी के पकौड़े दो से तीन लोगों के लिए ठीक रहेंगे। मैंने एक सॉस पैन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी अच्छे से गर्म हो गया है तो हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे और उसके बाद जो हमने गोभी के पीसेस कट करके रखे थे उसको हम पानी में डाल देंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए बॉईल करेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। गोभी में अच्छे से उबाल आ गया है तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और गोभी को हम छलनी में छान कर अलग कर लेंगे। गोभी हमारा ट्रांसपेरेंट दिखने लगा है, बस हमें इसे इतना ही बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो अब हम गोभी के पकौड़े को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए एक हम बनाएँगे सीक्रेट मसाला। तो इसके लिए मैंने तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक चम्मच मैंने साबुत धनिया लिया है, एक चम्मच सौंफ ली है, एक चम्मच जीरा, दो से तीन लौंग और दस से बारह काली मिर्च ली हैं। इन सभी मसालों को हम खल्लड़ में दरदरा कूट लेंगे। आप इसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं, बट अगर आप इस तरीके से खल्लड़ में इसे दरदरा पेस्ट बनाएँगे तो पकौड़ों में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। इस तरीके से हम खल्लड़ में इसे कूट कर इसका एक दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब एक बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें हमने आधा कप बेसन लिया है और इसका वन थर्ड कप हमने चावल का आटा लिया है। चावल का आटा बिल्कुल ऑप्शनल है, बट आप डालेंगे तो हमारे गोभी के पकौड़े और भी ज़्यादा क्रिस्पी और करारे बनेंगे। हमने इसमें आधा छोटी चम्मच नमक ऐड किया है। नमक हम कम ही डालेंगे क्योंकि हमने गोभी को बॉईल करते समय भी नमक डाला था। अच्छा सा कलर उठाने के लिए आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये एक चम्मच हमने इसमें अजवाइन को अच्छे से क्रश करके डाल दिया है। एक चम्मच कसूरी मेथी को भी क्रश करके हमने डाल दिया है। और इसके बाद जो हमने दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार किया था वो हम ऐड करेंगे। तो हमने इसमें लगभग दो बड़ा चम्मच पेस्ट ऐड कर दिया है। और उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करने के बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमने गोभी को बॉईल करके रखा था, वो गोभी हम इसमें मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, आप गोभी को ज़्यादा बॉईल ना करें, वरना मिक्स करते समय गोभी टूट सकती है। तो इस समय हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिक्स करते जाएँगे। ठंड के मौसम में इस गोभी के करारे और कुरकुरे पकौड़े बनाना तो बनता है तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको इस तरीके से ये गोभी के पकौड़े बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे। और आप इस सीक्रेट मसाले के साथ गोभी के पकौड़े तैयार करेंगे तो आपके गोभी के पकौड़े बहुत ही लाजवाब बनेंगे। तो देखिए हमारे ये गोभी के पकौड़े का बैटर बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम ऑन करके मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाकर उसमें सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, उसके बाद हम एक एक करके गोभी के पकौड़े को तेल में डालते जाएँगे। एक एक अलग करके ही गोभी के पकौड़े को डालेंगे, वरना ये आपस में चिपक सकते हैं। तो इस तरीके से एक एक गोभी के पीस को उठाकर हम तेल में डाल देंगे और उसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। अगर हमने इसका लगातार हाई फ्लेम रखा तो ये ऊपर से जल्दी से पक जाएँगे और अंदर से नरम नहीं बनेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं हमने अलट पलट कर गोभी के पकौड़ों को अच्छे से फ्राई कर लिया है और गोभी के पकौड़ों में अच्छा सा कलर भी आ गया है तो हम हम एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम अपना दूसरा बैच भी बनाकर तैयार कर लेंगे। आप गोभी के पकौड़ों को हाई फ्लेम पर ही डालें और उसके बाद आप मीडियम फ्लेम कर दें और उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम करते हुए इसे लगातार चलाते रहें और अच्छे से फ्राई कर लें, जब तक कि इसमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। पकौड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं और एक अच्छा सा कलर भी आ गया है तो अब हम गोभी के पकौड़े को टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। अब हम अपने गोभी के स्पेशल पकौड़े को सर्व कर लेते हैं। आज मैंने इसे टमाटो केचप और हरे धनिए की चटनी के साथ इसको सर्व किया है। और गोभी के पकौड़े को सर्व करने के बाद मैंने इसमें ऊपर से चाट मसाले को स्प्रिंकल किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालेंगे तो टेस्ट और लाजवाब आएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से देख सकते हैं कि हमारे गोभी के एकदम मसालेदार, क्रिस्पी और करारे पकौड़े बिल्कुल बनकर तैयार हैं। मैं आपको एक पकौड़ा तोड़कर दिखा रही हूँ, अंदर से कितने नरम बने हैं और ऊपर से कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं। आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ गोभी के पकौड़े इंजॉय कीजिए, मज़ा आ जाएगा खाकर। एक बार आप इस तरीके से गोभी के पकौड़े ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप अपने सारे पुराने तरीके भूल जाएँगे और इसी तरीके से आप हमेशा गोभी के पकौड़े बनाएँगे। सर्दियों का मौसम चल रहा है और मार्केट में भर भर कर गोभी आ रही है तो आप इस तरीके से एक बार गोभी के पकौड़े ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरे गोभी के पकौड़ों की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और नए हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।